हमारी स्कूल गाउं की जो स्कूल मेरे साथ पढ़ते हैं या उनको तो पता ही होगा मेरी जो क्लास थी न वो यह वाली थी वो सामने वाला मेरा घर है यहां पर हम बच्पन में बहुत खेलते थे मेरा बच्पन तो पुरो यही ते दीता है हलो गाइस तो आज मैं आपको मेरा पूरा गाउं दिखाने वाली हूँ अभी हमने हमारे खेत से सुरुआत करी है तो गाइस हम पहुचने वाले रोड पे जहांसे हमारे गाउं की सुरुआत होती है हम सुरू से सुरू करेंगे इसलिए हम यहां पर आये यहां से स्टार्ट हो यह road एक सबको पता है । और हमारी घ्याओव न टुकड़ों मेरी बता हुआ और जेहां हम रहत है वहीं बताने वाली हूं मेरा गाउंगी और गाउंपर बहुत कम रहते हैं जोड़दा है जब लूपतों सब्सक्राओं कि न कह दो ढांते हैं सब पानी नहीं है यहां आप उड़ो पर रहते हैं सब अब जल्दी चलते नहीं तो ना दिन ही एकड़ं पूरा गया नहीं तो शाम हो जाएगी तो आज में शुरुआती लेट करी है इसलिए तो अभी शाम का टाइम में कोई दूद निकार होगा कोई खाना बना रहा होगा कोई रोटी बना रहा इसने क्या शुरू हो चुका है मेरा गाओं घे देरे कर बनाना पड़ेका यहां एक यहां से शुरुवात होती है गाओं कोई और अब आगे से शुरू करेंगे इथ 설xis अब मेरा घर आने वाला है वह सामने वाला मेरा घर है मैं एक दो मौपन में बतारूं कि मेरा घर है पीछे से क्यों आगे से बढ़ना है तो अभी तो हम मेरे गर में पहुंच चुके है तो हमारा गाओ ना वैसा ही है जैसा मैंने बच्पन में देखा करता है ना दस साल पहले वैसा ही है अभी बिल्कुल चैंज नहीं हुआ है वैसे ही है और खंडर हो गया और वी ज्यादा तो कि सब बहार रहते हैं अब कोई रहता ही नहीं है यहांपे यहां पर पहुंच चुके हैं हमारी गवह का मंदिर है काट काट के बना पारी हूं मैं कुछी हूं श्राम का टाइम में सब लोग बाहर होते हैं तो मैं चाजीब लगता है सब नहीं है यहां पर हम बच्पन में बहुत खेलते थे हमारा मेरा बच्पन तो है ना पूरों यहीं पर दीता है सब सुगह ऐसे श्याम में नहीं पर रहती थी वह सोने के लिए जाती थी इतना मेरी मंदिर से इतनी यादे जुड़ी है बहुत अभी आगे चलते हैं एवार धोग तो देखेते हैं अंदर है तो मैंने इधर की साइड से तो बहुत बार दिखाया है व्लॉग में और इधर की साइड से ना हम पहली बार जा रहे हैं इसलिए हमने यह वाला रस्ता है और यह हमारा बाड़ा है इतना सब बाड़ा है पर यहां पर आती को नहीं है पता है अब यहां पर पूरा खंडर पड़ा कोई रहता ही नहीं है मतलब कोई कि नहीं रहता है नीम के हम पहले बच्वन में चड़ते थे नी बोड़ी खाते थे नी मोड़ी तो गाइज अब हम पहुचने वाले हमारी स्कूल गाओं की जो स्कूल है ना वहां पर यह आ चुकी है हमारे गाओं की स्कूल और मैं अंदर से भी बताऊंगी अभी तो यहां कोई आतंवादी थोड़ी है जो हमारे लिए खत्रे का वो बज़ेगा कुछ भी तो हम एंट्री ले चुके हैं हमारी स्कूल में अगर अंदर से जल्दी शाम होने वाली है और यहां पर खेलते थे हम ग्रावन था अमारी स्कूल का और मेरी जो क्लास थी नो वो यह वाली थी जो मेरे क्लासमेंट मेरे साथ पढ़ते हैं उनको तो पताई होगा यह अगर वाली क्लास थी अपनी और यह स्टीज है हमारी स्कूल का अगे से तो कुछ चैनल नहीं हो अंदर से देखते हैं क्या चैनल जो है वैसे शायद पिछले ब्लोग में मैंने बताया था ने वारी स्कूल बताया था मैंने बहुत चैनल हो गया अब तो पेड़ पोदे पहले थे ही नहीं अब पूरा चैनल हो चुका है यह मंदिल है यह ओफिस है पहले ओफिस यहां मिर को यहाद ही नहीं पहले ओफिस कहां थी पहले ओफिस कहां थी बुल गहीं मैं तो उफिस का उफिस है और इदर है न खाना बनता था अभी पता नहीं यहां बनता है यह तो अभी चलते हैं देख लिया है इसकुल तो अभी और आगे इदर की चाहिए तो करते हैं वैसे तो बहुत बढ़ा है लेकिन हम इदर की रस्ते से आये थे बस एक की रस्ते से और दो तिन रस्ते इदर जाते हैं वैसे तो बहुत बढ़ा है हमारा गाओं और धानियों में बट रहा है तो एक उदर है एक उदर है ऐसा है अब वैसे गाओं में कोई रहता ही पैनी अभी बहुत कर रहती हैं . उदर क्या है? पार्साइए बहुत को प्यास से ही फथा कि प्यास से लग रही हैं प्यास लग रही है साथ इसा प्यास लगई मेखके भी फशीनार साथ पानी का 2006 प्यास लग रही है अिए पानीए kan डल मेखका हो reliably this तो गाइज देखा हमारी स्कुल कितनी बड़ी है वहां तक है एक बांग आज समय की यहीं पुकार बच्चे दो और पेड़ हजार पेड़ तो कोई लगाता है नहीं है तो गाइज अभी बस थोड़ा सा खतम होने वाला है इतना सही है हमारे गाउं अभी थोड़ा ही दोर है तो गाउं तो हमारा बहुत बड़ा है लेकिन हमारी डाणी जो है अभी खतम हो चुकी है वस यहां तक एंड है हमारी डाणी का तो गाइज अभी शाम हो चुकी है और हम वापस जा रहे हैं भी हमारी घर है मिलते अगले व्लोग में और हमारे गाउं कैसा लगा कॉमेंट करके बताना लग्यों झाल है प्रादे घ्मारी जादे करो खतम पनो भाणी झाल में गाड़ा है अउन को और है झाल कर वह जा किमेंट सबसी क कि पिंगे याडारी अझा़ा है यह दो आहे हैं दो जो आखर सकत certainly in